नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है यॉर नॉलेज शो में। तो दोस्तों वही हुआ जो होना चाहिए कश्मीर मामले पर P.O.K. एक्टिविस्ट ने ब्रिटिश पार्लियामेंट में पाकिस्तान को ही धो दिया। जिस कश्मीर के एक हिस्से पर पाकिस्तान ने कबजा कर रखा है। वहां के लोग पाकिस्तान के खिलाफ अब अंतर राष्ट्रिय मंचों पर बोलने लगे हैं। चलिए आपको बिस्तार से बताता हूँ। दरसल ब्रिटिश संसद में 26 अक्टूबर 1947 को ततकालीन रियासत के भारत में मर्ज की, 76 वी वर्षगांट की पूर्व संधिया, जम्मू और कश्मीर दिवस के अवसर पर आयोजित एक कार्यक्रम चल रही थी। वही पाकिस्तान के कबजे वाले, कश्मीर के राजनीतिक कार करता प्रोफेसर सज्जाद राजा ने ब्रिटिश संसद में कह दिया कि पाकिस्तान जम्मू कश्मीर विवाद में वैध पक्ष नहीं है। उन्होंने कहा कि पियोके में लोगों के साथ जानवरों जैसा व्यवहार किया जा रहा है और उन्हें जम्मू कश्मीर में मिलने व तो क्या ये जायज है बिलकुल नहीं. इसलिए अगर कोई वैध पार्टियां हैं तो वो जम्मू कश्मीर के लोग और भारत है. पाकिस्तान का कोई अधिकार नहीं है. उन् पाकिस्ता वे लग्ण्हें है पार्ष Kr Tokyo करोपगज सुनुनित्ता स्कॉमौ प् SEN. आर भी थ जारी है. पाल्यक मेरा थे जारीक। Duch dona better may as a legislative party later on, when it's being considered that I shall be thrown out of this parliament house. So these are different standards for us, different standards for, the Crystal Book of World and for others. So it's been too long, I apologise, I'm sorry. Let me emphasize, it is still not too late. Pakistan must be forced to give us all the basic human rights and सच्चाद राजा ने बिटिश संसद में कही गई बात को शेर करते हुए एक्सपर कहा, मैंने बहुत सपष्ट रूप से और बिना किसी असपष्टता के सांसदों और अन्यगण मानने व्यक्तियों को यह सपष्ट कर दिया, कि पाकिस्तान जम्मू कश्मीर के विवाद में एक वैध पक्ष नहीं है, विवाद में केवल दो पक्ष हैं जम्मू कश्म के लोग और भारत. सज्जाद राजा ने अपने पोस्ट में ब्रिटिश गवर्मेंट को भी आइना दिखा दिया, उन्हों कहा, मैंने सांसदों से यह भी कहा, कि हम पाकिस्तान के कबजे वाले जम्मू कश्मीर के लोग, 1947 में ब्रिटिश सरकार द्वारा की गई गलतियों क के कारण अभी भी पीडित हैं और बिना किसी अधिकार के रहने को मजबूर हैं। दोस्तों इससे आप समझ सकते हैं कि ये लोग कितनी ज्यादा परेशानी का सामना कर रहे होंगे, एक तरफ भारत प्रगति कर रहा है और दुसरी तरफ भारत का हिस्सा होके भी हमारे लोग पिचरे हुए हैं। हलाकि इस विशे पर आपका क्या व्यू पॉइंट है हमें कमेंट करके बताईएगा। क्यूंकि हम ऐसा वीडियो अपलोड करते रहते हैं इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अच्छी लगी तो लाइक और शेयर करें। थैंक यू और शेयर करें।